अस्सलाम एक नई शॉर्ट और यूज़फुल वीडियो के साथ मैं डॉक्टर Ayyoub हूँ। आज की इस शॉर्ट वीडियो की मोटिवेशन एक वाक़या बना है। कैनेडियन क्लिनिकल साइकोलॉजी के प्रोफेसर हैं professor doctor Jordan B Peterson. Jordan B Peterson का इंट्रोडक्शन एक बेस्ट सेलर बुक है। उन्होंने एक बुक लिखी थी ट्वेल्व रूल्स। प्रोफेसर पीटरसन के पेज पे उन्होंने अपनी एक शॉर्ट वीडियो रिसेंटली शेयर की जो मुझे बेहद अच्छी लगी। लगता था कि शायद स्टूडेंट्स भी इससे गेन करें। यही सोच के मैंने एक फेसबुक पेज पर प्रोफेसर पीटरसन की वो शॉर्ट वीडियो पोस्ट कर दी और मैं हैरान हुआ कि पूरा दिन गुजरने के बाद शायद सिर्फ दो लोगों ने उसको लाइक किया और चंद ही लोगों ने उसको व्यू किया था। और उसी दिन मैंने एक छोटा सा क्लिप गज़ल का भी उस पेज पे पोस्ट किया, तो मैं हैरान हुआ कि विद इन नो टाइम बहुत सारे लोगों ने उसको लाइक कमेंट किया, यानी अराउंड ट्वेंटी लोगों ने with in no time comment किया और उसके व्यूज़ भी कहीं ज़्यादा थे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना शायद मैंने उसका एनालिसिस किया तो मुझे आइडिया हुआ कि हो सकता है कि प्रोफेसर पीटरसन की बात जो अंग्रेज़ी की बात है वो हमारे पेज के फॉलोअर्स को या हमारे स्टूडेंट्स को समझ में नहीं आई। तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना प्रोफेसर पीटरसन के जो एग्जैक्ट वर्ड्स हैं उनको थोड़ा सा मफहूम चेंज करके या थोड़ी सी उसको एलेबोरेट करके मैं अपने जो मेरे यूट्यूब चैनल को देखने वाले हैं उनको सुनाऊं। आप ख़ुद उसको एनालाइज़ करें और ख़ुद ही उसको देखें कि वो प्रोफेसर पीटरसन क्या कहना चाहते हैं और वो हमारी लाइफ्स के लिए किस कदर यूज़फुल चीज़ है। Thank you. तालबात को तनकीदी और तामीरी सोच विचार सिखाने का बेहतरीन तरीका ये है कि उन्हें लिखना सिखाया जाए, क्योंकि लिखने में और सोच विचार करने में कोई फ़र्क नहीं है। यूनिवर्सिटीज़ के बारे में एक चीज़ जो मेरे होश उड़ा देती है वो ये है कि कोई भी तलबा को ये नहीं सिखा रहा कि उन्हें आखिर क्यों लिखना चाहिए। आपसे पूछे कि आप क्यों लिख रहे हैं, क्या आप अच्छे मार्क्स लेने के लिए ऐसा कर रहे हैं, और अगर आपका जवाब हाँ में है तो मेरे नज़दीक ये बिल्कुल भी अच्छा आइडिया नहीं है। विचार करना सीखना चाहिए, क्योंकि सोच विचार आपको दुनिया में मुअस्सर तरीके से काम करना सिखाती है। ऐसा करने से हम वो सब महाज़ फ़तह कर सकते हैं जो हमें अच्छे मकासद के हसूल के लिए करना चाहिए। अगर आप सोच विचार कर सकते हैं, बोल और लिख सकते हैं तो आप बेहतरीन तरीके से पुरअसर हो सकते हैं। में कोई रुकावट ठहर नहीं सकती। बात सिर्फ इतनी है कि आप लिखना सीखें। आप अपने दलाइल को मरबूत तरीके से तश्कील दे सकते हैं, अपनी सोच वजाहत से बयान कर सकते हैं, कोई बेहतर प्लान तरतीब दे सकते हैं, तो लोग आप पर एतबार करते हैं, हत्ता कि आप पर अपना पैसा भी इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो जाते हैं और आगे बढ़ने के लिए भरपूर मौक़े फ़राहम करते हैं। इस तरह ना सिर्फ आपका असर व रसूख बढ़ता है बल्कि बाकी लोग भी तरक्की करते हैं। ये तो हम सब यूनिवर्सिटीज़ में हैं कि मेयारी तर्ज पर बोलना सीखें और दूसरों को सिखाएं, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा कारामद चीज़ है जो हम सब कर सकते हैं और अगर लोग समझें तो ये बहुत हिम्मत और हौसला अफजाई की बात है।
आप यकीन करें कि ये ऐसा ही है जैसे लिखने का फ़न नहीं बल्कि हमारी तलवार हो। ये हमारे लिए बिल्कुल एम सिक्सटीन गन की तरह है। सोच विचार करके लिखने का फ़न बुलेट प्रूफ जैकेट की सी ढाल फराहम करता है। इसको बस इस्तेमाल करने का तरीका आना चाहिए। का बेहद शुक्रिया और मैं चाहता हूँ कि आप प्रोफेसर पीटरसन के वर्ड्स ख़ुद उनकी ज़ुबान से भी सुनें। Thank you very much.
The best way to teach people CriticalThinking is to teach them to write, because there's no difference between that and thinking. And one of the things that just blows me away about universities is that no one ever tells students why they should write something. Well, why are you writing? Well, you need the grade. It's like, no, you need to learn to think, because thinking makes you act effectively in the world. Thinking makes you win the battles you undertake. And those could be battles for good things. If you can think and speak and write, you are absolutely deadly. Nothing can get in your way. So that's why you learn to write. And if you can formulate your arguments coherently and make a presentation, if you can speak to people, if you can lay out a proposal, God, people give you money, they give you opportunities, you have influence. That's what you're at university for. Teach people to be articulate, because that's the most dangerous thing you can possibly be. So, and that's motivating if people know that. It's like, here's your sword, here's your M sixteen, right? Here's your bulletproof vest. Learn how to use them.